ये है iPhone 15 Pro natural titanium. मैं काफ़ी सालों से iPhones यूज़ कर रहा हूँ। इनफैक्ट iPhone 10 जब मार्केट में आया था उसके बाद से जितने भी iPhones आए हैं 11, 12, 13, 14 वो सारे मैंने यूज़ किया है और अब मैं यूज़ करने वाला हूँ ये 15 Pro। मुझे एक चीज़ iPhone की काफ़ी बढ़िया लगती है, वो ये है कि इनसे बहुत ही बढ़िया वीडियोज़ आप शूट कर पाएंगे प्रोफेशनल लेवल के। इनफैक्ट मैं आपको कुछ सैम्पल्स दिखाता हूँ जो कि मैंने इस iPhone 15 Pro से शूट किया हुआ है। लेकिन उसके पहले मैं आपको जो कैमरा सेटिंग्स है वो बता देता हूँ। iPhone का जो कैमरा सेक्शन है उसमें आपको Photographic Style का ऑप्शन मिलता है, तो यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं कि आपको किस प्रकार का स्टाइल पसंद है। और अगर आपने इनमें से कोई भी एक स्टाइल चूज़ किया, देख सकते हैं कि किस प्रकार से जो आउटपुट है वो चेंज होता है। और कैमरे का जो फॉर्मेट है उसमें आपको ये सारे ऑप्शंस मिलते हैं। और जो वीडियो कैप्चर ऑप्शन है उसमें मैंने एप्पल प्रोरेस को एनेबल किया हुआ है, लॉग प्रोरेस एनकोडिंग का ऑप्शन मैंने सेलेक्ट किया हुआ है। वैसे ये सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं। तो ये जो वीडियो सैम्पल्स हैं ये आपको कैसा लगा कमेंट्स करके मुझे ज़रूर बताइए। ये जो iPhone 15 Pro है इसमें इनफैक्ट iPhone के जितने भी 15 सीरीज़ के स्मार्टफोन्स हैं इनमें अब टाइप सी पोर्ट दिया हुआ है। अब जो टाइप सी पोर्ट है इसका सबसे बड़ा एडवांटेज क्या है वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। लेकिन उसके पहले ये देखिए यहाँ पर ये जो बटन दिया हुआ है ये भी अलग है। इस बार स्लाइडर बटन तो नहीं दिया हुआ है, लेकिन यहाँ पर ये मल्टी फंक्शनल बटन दिया हुआ है। अगर आप प्रेस एंड होल्ड करेंगे तो ये देखिए जो साइलेंट मोड है ये एक्टिवेट हो गया है। मैं फिर से एक बार प्रेस करता हूँ, no effect, press and hold, जो साइलेंट मोड है वो डीएक्टिवेट हो गया है। अगर आप चाहें तो ये जो बटन है इसे कस्टमाइज़ भी कर सकते हैं। iOS 17 में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फीचर ऐड किया हुआ है। फॉर एग्जांपल जो फोटो है अगर मुझे इसे शेयर करना है तो ये देखिए एयर ड्रॉप में अगर मैं जाऊँ तो यहाँ पर ये ऑप्शन दिया हुआ है। मेरे पास कोई दूसरा iPhone है और उसे मैं नियर बाय लाऊँ यहाँ पे तो जो फ़ोटो है वो शेयर हो जाएगा। इनफैक्ट मेरे पास ये iPhone 11 है जो कि एक रिफर्बिश्ड फ़ोन है। इसका वीडियो मैंने हाल ही में बनाया था। अभी जो iPhone 11 है इसमें मैंने iOS 17 का अपडेट कर दिया है और ये देखिए मैं इसे यहाँ पर इस प्रकार से लेके आता हूँ और देखिए किस प्रकार से जो फ़ोटो है वो यहाँ पर आ गया है। काफ़ी इंटरेस्टिंग फीचर है जो कि एप्पल ने दिया हुआ है iOS 17 के साथ में। और बेस्ट चीज़ ये है कि ये जो iPhone 11 है इसमें भी आप वही सेम चीज़ कर पाएंगे। और उसके बाद में जितने भी iPhones हैं अगर आपने iOS 17 उसमें अपडेट किया हुआ है तो ये जो फीचर है आप उसमें यूज़ कर पाएंगे। आपको सिर्फ दो iPhones को पास में लाना है और ये देखिए ये किस प्रकार से कनेक्ट हो जाते हैं। काफ़ी आसान है कॉन्टैक्ट्स को ट्रांसफ़र करने के लिए, या फिर अगर आपको फ़ोटोज़ ट्रांसफ़र करना है तो उसके लिए ये बहुत ही बढ़िया सिस्टम है। iPhone 15 Pro पर टाइटेनियम फ्रेम यूज़ किया गया है। ये जो टाइटेनियम है ये स्टील से इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है, एट पार कह सकते हैं, लेकिन स्टेनलेस स्टील से ये ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। काफ़ी हद तक ड्यूरेबल भी है और लाइट वेट है, काफ़ी हद तक लाइट वेट है। कितना लाइट वेट है ये देखिए। iPhone 15 Pro पर टाइटेनियम फ्रेम यूज़ किया गया है और अगर मैं इसका वेट करूं तो इसका वेट है 188 ग्राम्स और ये है iPhone 14 Pro, इसका वज़न था तकरीबन 219 ग्राम्स। देख सकते हैं कि कितना डिफरेंस है। इनफैक्ट मैं फील कर पा रहा हूँ कि ये जो iPhone 15 Pro है ये काफ़ी हद तक लाइट वेट है, अमेजिंग फील मिल रहा है। ये जो 14 Pro है ये डेफिनेटली हैवी है। यहाँ पर मैं कुछ चीज़ कहना चाहूँगा कि देखिए इसका जो फ्रेम है ये टाइटेनियम है और ये डेफिनेटली स्ट्रॉन्गर है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि इसे आप डिस्ट्रॉय नहीं कर सकते हैं। ये जो फ्रेम है इसे स्क्रैच भी लग सकता है और अगर आपके हाथों से ये फ़ोन गिरता है तो हो सकता है कि डेंट भी इसमें आ सकता है। ये चीज़ समझना बहुत ही ज़रूरी है कि टाइटेनियम स्टेनलेस स्टील से स्ट्रॉन्ग है एक लिमिट तक, और अनफॉर्चुनेटली आप देखेंगे कि बहुत सारे जो लोग हैं जो टेस्ट करते हैं ड्यूरेबिलिटी टेस्ट, वो जो लिमिट है वो पार करके टेस्ट करने वाले हैं। एक नॉर्मल यूज़र उतना हद तक नहीं जाने वाला है। चलिए मैं आपको फटाफट इसकी अनबॉक्सिंग करके बताता हूँ। वैसे ये जो वेरिएंट है ये टू फिफ्टी सिक्स जी बी वाला वेरिएंट है और ये जो प्रोडक्ट है ये मैंने मैपल स्टोर से ख़रीदा हुआ है। इस प्रोडक्ट के साथ में मैंने एक पैकेज भी लिया था। तो चलिए सबसे पहले जो iPhone 15 Pro है इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। तो ये है इसका बॉक्स पैकिंग, कॉम्पैक्ट सी बॉक्स पैकिंग है। बॉक्स देखते ही आप समझ गए होंगे कि इसमें चार्जर नहीं है। वैसे जो चार्जर कंट्रोवर्सी है वो काफ़ी हद तक अब कम हो चुका है। अब जो लोग हैं वो टाइप सी पोर्ट के ऊपर ज़्यादा बहस करने वाले हैं, अननेसेसरी बहस करने वाले हैं। तो बॉक्स के अंदर आपको एक तो ये स्मार्टफोन मिलने वाला है। पैकिंग वैसी ही है जैसे कि दूसरे आईफोन्स के साथ में आपने देखा होगा हाल ही में। बॉक्स के अंदर कुछ बुकलेट्स है, स्टिकर्स है, सिम ट्रे इजेक्टर पिन है और ये केबल दिया हुआ है type C to type C. काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी का केबल है। चार्जर बॉक्स के अंदर नहीं दिया हुआ है। तो इस हैंडसेट को यूज़ करना मैंने शुरू कर दिया है और सबसे जो पहली चीज़ मैंने इमीडिएटली नोटिस की वो ये है कि इसका जो वज़न है ये काफ़ी हल्का है कंपेयर टू 14 Pro, और जो कैमरा क्वालिटी है उससे भी मैं काफ़ी इंप्रेस्ड हूँ। आगे चल के मैं और भी वीडियो लेके आऊँगा, लेकिन अब बात करते हैं टाइप सी पोर्ट की। जैसे कि मैंने कहा है जो टाइप सी पोर्ट है इसका जो सबसे बड़ा एडवांटेज है वो ये है कि इससे ज़्यादा व्यूज़ मिलने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, ज़्यादा व्यूज़ मिलने वाले हैं, उसके बारे में बाद में बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले जो नॉर्मल एप्पल यूज़र है उनके लिए क्या ये जो टाइप सी पोर्ट है ये काम में आने वाला है या नहीं। देखिए, अगर कोई एप्पल यूज़र दो आईफोन यूज़ कर रहा है, एक पुराना iPhone है और एक है iPhone 15 Pro, या फिर iPhone 15 तो नेचुरली उसे दो केबल लेके जाना पड़ेगा, एक लाइटनिंग एक टाइप सी। लेकिन अगर कोई ऐसा व्यक्ति है जो कि एप्पल फ़ोन यूज़ कर रहा है, फॉर एग्जांपल 15 Pro और एंड्रॉयड स्मार्टफोन यूज़ कर रहा है, तो उसके लिए काफ़ी बढ़िया चीज़ है क्योंकि अब टाइप सी पोर्ट यहाँ पे आ गया है और एंड्रॉयड में भी टाइप सी पोर्ट है, तो एक केबल से काम चल जाएगा। और अगला सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि इनकेस आप केबल ले जाना भूल जाते हैं तो एंड्रॉयड यूज़र्स भी आपकी मदद के लिए आ सकते हैं टाइप सी। तो यहाँ पर भी सबसे बड़ा एडवांटेज है व्यूज़। जैसे कि मैंने कहा, बहुत सारे लोग हैं जो कि आईफोन्स ख़रीदना नहीं चाहेंगे और बहुत सारे लोग हैं जो कि iPhone ख़रीदना चाहेंगे। जो लोग ख़रीदना नहीं चाहते हैं, जो लोग iPhone अफोर्ड नहीं कर पाते हैं, वो ज़्यादा करके अननेसेसरी एग्जाम्पल्स देते हैं, रीजंस देते हैं आईफोन्स को क्यों नहीं ख़रीदना चाहिए। तो ये सबसे बड़ा रीज़न है कि इसमें टाइप सी पोर्ट आ चुका है। और ये जो टेक्नोलॉजी है ये काफ़ी पुरानी है। इनफैक्ट ये जो फ़ोन है काफ़ी महंगा है, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड का फ़ोन है। एंड्रॉयड के जो फ़ोन्स हैं वो आपको दस हज़ार में भी अच्छे फ़ोन्स मिल जाते हैं जो कि टाइप सी पोर्ट के साथ में आते हैं। तो यहाँ पर टाइप सी वन लाख फिफ्टी थाउजेंड और एंड्रॉयड दस हज़ार का फ़ोन टाइप सी, ये सेंस ही बनता है। तो ऐसे यूजलेस लॉजिक्स बहुत सारे लोग देने वाले हैं और बहुत सारे लोग इस पर वीडियो भी बना चुके होंगे कि ऐसा iPhone कर रहा है। अगर आप एक iPhone ख़रीदना चाहते हैं, मैं सजेस्ट करूंगा कि आप डेफिनेटली जो लेटेस्ट वर्जन है iPhone का उसके लिए जाइए। ये जो iPhone है ये काफ़ी चलते हैं। फॉर एग्जांपल ये जो iPhone 11 है, इनफैक्ट iPhone 10 को भी iOS 17 का अपडेट मिला हुआ है। ये है iPhone 11, इसे iOS 17 का अपडेट मिल चुका है और मैंने आपको डेमो करके भी दिखाया था किस प्रकार से फाइल ट्रांसफ़र हो रहा था। तो ये जो फ़ोन है iPhone 15 Pro, इमेजिन कर सकते हैं कि कितने सालों तक इसे अपडेट मिलता रहेगा। ये जो आईफोन्स होते हैं ये काफ़ी ज़्यादा चलते हैं कंपेयर टू एंड्रॉयड फ़ोन्स, और इसके पीछे रीज़न ये है, एक तो ये काफ़ी महंगे होते हैं। इमेजिन कीजिए आपके पास दस हज़ार का फ़ोन है और आपके पास ये एक लाख पचास हज़ार का फ़ोन है, दोनों का जो हैंडलिंग है वो कैसा होगा आप खुद ही डिसाइड कीजिए। जो महंगे फ़ोन्स हैं वो आप संभाल कर यूज़ करने वाले हैं, तो नेचुरली इसका जो लाइफ है ये ऑटोमेटिकली इंक्रीज़ हो जाता है। ऊपर से सॉफ्टवेयर अपडेट्स आपको कंटिन्यूसली मिलता रहेगा, वो भी काफ़ी सालों तक। और ये जो स्मार्टफोन्स होते हैं इनका जो रीसेल वैल्यू है ये भी काफ़ी बढ़िया होता है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। ये जो iPhone 15 Pro है इसके और भी वीडियोस में लेके आऊँगा। इसका जो परफॉर्मेंस है एकदम टॉप नॉच लेवल का है। स्पेसिफिकेशंस के बारे में अगर आपको जानकारी चाहिए तो वो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, देखते रहिए।